अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मेरा नाम क़ुद्दूस भाई। इस वीडियो में पिछले 24 घंटे की Crypto market की Latest News Updates अहम अहम और साथ Crypto market का तजज़िया मैं आपके साथ शेयर करूंगा। आज की वीडियो को मैं स्टार्ट करूंगा सैमसन माओ की इस ट्वीट के साथ, दिस टाइम इज़ डिफरेंट। अगर आप देखें पिछले 24 घंटे में BTC की प्राइस अगेन पंप की है। कल मैं आपको बता रहा था कि नेक्स्ट BTC की रेजिस्टेंस जो है वो sixty nine thousand, sorry, uh, sixty thousand की, की प्राइस हो सकती है और एग्जैक्टली BTC की प्राइस वहीं पे इस वक्त खड़ी है जब मैं वीडियो रिकॉर्ड कर रहा हूँ। और ये प्राइस मज़ीद ब्रेक हो सकती है। प्राइस दोबारा क्यों पंप की है? प्राइस अगेन वही वॉल स्ट्रीट जो कल मैंने आपको बताया था, पैसा सारा वॉल स्ट्रीट का पैसा यहाँ मार्केट में आ रहा है, BTC में आ रहा है। अब सवाल ये है जो मैंने स्टार्ट जिसका लिया, दिस टाइम इज डिफरेंट, ये टाइम डिफरेंट क्यों है? और ये जानना इस वजह से भी ज़रूरी है क्योंकि साबका जो Crypto market के बुल साइकिल चलते रहे हैं वहाँ पे सरमाया सबसे पहले Bitcoin में आता है। Bitcoin में जब अच्छा खासा प्रॉफिट टेकिंग हो जाती है तो फिर पैसा वहाँ से निकल के वो Altcoin Market में जाता है और फिर उसके बाद Alt Season स्टार्ट होता है। अगर आप मुझे काफ़ी देर से फॉलो कर रहे हैं तो मैं आपको बता रहा हूँ कि मार्केट के डायनामिक्स अब चेंज हो रहे हैं। खसूसन जो इंस्टीट्यूशनल अडॉप्शन हो रही है, अमेरिका जैसे बड़े मुल्क, Middle Eastern countries, Asian countries, अब सारी दुनिया Crypto market को अडॉप्ट करने की तरफ जा रही है और Bitcoin उसमें एक स्टोर ऑफ वैल्यू के तौर पे यूज़ किया जाता है या किया जाएगा आइंदा भी। तो इस वक्त अगेन ये कल का और आज का, आज का अगर आप डाटा देखें, कल के दिन का जो रिकॉर्ड है ETF का, कल के दिन 576 मिलियन डॉलर का नेट इनफ्लो हुआ है इन स्पॉट ETF कंपनीज में। इसमें अभी ग्रे स्केल, ग्रे स्केल का 125 मिलियन आउटफ्लो भी शामिल है। तो इससे एक दिन पहले भी करीब करीब 500 मिलियन डॉलर ही रहा था। और अगर, अगर इसी तरह मिलियंस डॉलर का इनफ्लो, नेट इनफ्लो रहता है तो BTC की प्राइस तो अपने ऑल टाइम हाई के बिल्कुल पास है। इसी तरह अगले चंद दिन मिलियंस ऑफ डॉलर आते हैं तो मेरे दोस्तों भाइयों, ये जो नवंबर 2021 को BTC ने अपना ऑल टाइम हाई बनाया था 69,000 डॉलर, इसको BTC की प्राइस बड़ी आसानी से टच कर रही है। और सवाल ये है, this time is different, again coming back to our main जो टॉपिक है, ये वक्त क्यों डिफरेंट है, Altcoin का क्या फ्यूचर है, ये जानना बहुत ज़रूरी है। इसमें मैं अपना तजज़िया शेयर करूंगा क्योंकि ये मेरी सारी मालूमात जो है मैं स्पॉन्टेनियस आपके साथ शेयर कर रहा होता हूँ। समटाइम मालूमात शेयर करने के बाद बहुत से आइडियाज़ मेरे पास आते हैं, माइंड में आते हैं, लेकिन चूँकि मैं रिकॉर्डिंग कर चुका होता हूँ मैं दोबारा उनको एडिट ऐड नहीं कर सकता।
तो ये जानना आपके लिए बहुत ज़रूरी है, क्योंकि आपने bitcoin के साथ साथ Altcoin Market में सरमायाकारी की है, उसका फ्यूचर उसका क्या होगा ये जानना बहुत ज़रूरी है। एक तो bitcoin का फ्यूचर बहुत ब्राइट है। मैं आपको, अगर आप मुझे काफ़ी देर से वॉच कर रहे हैं तो मुसलसल पिछले चंद हफ्तों से मैं आपको कह रहा हूँ BTC की प्राइस को मिस ना करें। अगर आपने अपने लॉन्ग टर्म अपने बच्चों के लिए सेविंग करनी है, अपनी नस्लों के लिए सेविंग करनी है, तो BTC is the best choice और बेस्ट प्राइस पे आपको अवेलेबल है। ये प्राइस आपको दोबारा मुयस्सर शायद ना आए। शायद मैं इस वजह से कह रहा हूँ कि BTC की price once it's break the all time high जो लास्ट टाइम बनाया था 69,000, उसके बाद मार्केट में एक फोमो आएगा। इस वक्त जो आपको मार्केट में सारा पंप नजर आ रहा है ये सिर्फ इंस्टीट्यूशनल सरमाया है, वॉल स्ट्रीट का पैसा है सारा। अभी इसमें रिटेलर्स की एंट्री नहीं है, अभी BTC में नेशन स्टेट्स की एंट्री नहीं है। किसी भी एक बड़ी नेशन, बड़ी नेशन से मुराद चलें किसी मिड, मिडल ईस्टर्न कंट्रीज ले लें, वो भी आजकल Crypto में बड़े ही हैं, दुबई, सऊदी अरेबिया, कुवैत, इस तरह का कोई एक मुल्क जो है ज़रा सी एक पब्लिक स्टेटमेंट दे दे जी हमने इतने बिलियन का या इतने मिलियन का हमने BTC अपने नेशनल रिजर्व में रखना है, तो कंट्रीज में एक फोमो आएगा। देन यू कैन इमेजिन कि bitcoin की ऑलरेडी ये जो प्राइस पंप कर रही है, सिर्फ 500 मिलियन डॉलर का नेट इनफ्लो हुआ है तो प्राइस जो है अच्छा खासा पंप कर रही है, सप्लाई कम है। और ये भी ज़्यादातर जो मार्केट में बाइंग हो रही है इसमें से एक बहुत हिस्सा ओटीसी डील्स के ज़रिए है। ओटीसी डेस्क भी जब एकदम उनकी सप्लाई डिप्लीट हो जाएगी, अगर बिल्कुल ख़त्म नहीं होती तो जब कम हो जाएगी, तो फिर वहाँ पे आपको एक एक मिलियन डॉलर, दो दो मिलियन डॉलर की जो बाइंग है वो आपको BTC की प्राइस अच्छा खासा पंप करती हुई नज़र आएगी। तो जो हमारे पहले अंदाजे, खैर BTC के ऊपर ज़्यादा फोकस करना मतलब ऑलरेडी जो चीज़ें क्लियर हैं वो आपको पता चल गया कि BTC की प्राइस बड़ी आसानी से हाल्विंग से पहले पहले अपना ऑल टाइम हाई बना दे, बना सकती है अगर इसी तरह नेट इनफ्लो रहता है और रहेगा, रहता है नहीं, ज़्यादातर चांसेस यही है। जैसे मैंने कहा कि BTC this time is different. BTC ने फ़िलहाल जो BTC का प्राइस एक्शन है, जितने साबका प्राइस एक्शंस के मॉडल हैं वो सारे के सारे इस वक्त दड़न तख्ता हैं। सारे ट्रेडर इस वक्त परेशान हैं जो ट्रेड्स ले रहे हैं। इस वक्त जो बेस्ट अपॉर्चुनिटी है ट्रेड लेने की, मैं आपको ट्रेड आपको BTC के ऊपर ट्रेड, फ्यूचर ट्रेड रिकमेंड नहीं करूंगा। अगर आपने कोई ट्रेड करनी है तो मैं आपको एक तरीका बताता हूं जो आसान तरीका है पैसा बनाने का। BTC को स्पॉट में बाय करें। लेट्स से कि आप हाफ BTC बाय करते हैं स्पॉट में, आप फ्यूचर में हाफ BTC का सेल ऑर्डर ले लें फ्यूचर में, वहां पे आप फंडिंग रेट उसकी फार्मिंग करें। आपको पता है कि BTC की प्राइस जो है नीचे जाने के चांसेस कम है ऊपर जाने के, क्योंकि कोई भी मॉडल इस वक्त काम कर ही नहीं रहा, फंडामेंटल इस वक्त BTC के स्ट्रांग है। तो मार्केट बाइंग आप स्पॉट पे बाय करके बैठे हैं, प्राइस ऊपर जाएगी तो आपको फायदा है। अच्छा, चूंकि दूसरी साइड पे आपने सेल ट्रेड ली है तो वहां पे आपका बैलेंस नेगेटिव होगा, लेकिन इस वक्त मार्केट ओवर लेवरेज है, ओवर से भी ओवर लेवरेज होती जा रही है और होती जाएगी आइंदा अगर इसी तरह नेट इनफ्लो रहता है। तो आप वहां पे फंडिंग रेट, चूंकि आपने सेल साइड पे ली होगी तो फंडिंग राइट पे, फंडिंग साइड पे आप अच्छा खासा रेवेन्यू जनरेट कर रहे होंगे। अगर प्राइस नीचे अगर क्रैश करेगी तो आपकी सेल की ट्रेड लगी है वो तो आपका प्रॉफिट हो गई होगा, स्पॉट की आपको टेंशन नहीं है, अगर प्राइस नीचे जाती है तो फिर थोड़ी देर बाद रिकवरी कर लेगी। तो ये आप ट्रेड में आपको रिकमेंड कर सकता हूँ अगर आपने करनी है तो। बहरहाल Altcoin Market को जानना बहुत ज़रूरी है। देखिए, अब मैं Altcoin Market के लिए मेरा मानना यह है, टू बी फ्रैंकली स्पीकिंग, मेरा तजज़िया गलत भी हो सकता है, लेकिन मेरी ओपिनियन को आप एक सेकंड थॉट समझ के आप खुद रिसर्च करें इसके ऊपर। मेरा मानना यह है कि Altcoin Market में फ़िलहाल का जो, जो मार्केट के सर्कमस्टांसेस हैं, जब तक मार्केट में रिटेलर्स नहीं आएगा उस वक्त तक इथीरियम के अलावा कोई भी मार्केट का कंपटीटर है वो सारे मीम कॉइन्स हैं। ये सोलाना, ये इंजेक्टिव, ये कार्डानो, ये सब मीम कॉइन्स हैं। इस वक्त करंट जो नैरेटिव है, जो मार्केट के डायनामिक्स हैं, सिर्फ दो ही मार्केट्स हैं, bitcoin और उसके ऊपर जो इकोसिस्टम है, उसके बाद इथीरियम और उसके ऊपर जो इकोसिस्टम है, बस। इसके अलावा किसी भी और मार्केट में इन्वेस्टमेंट करना अपने पैसे, ये नहीं कि वो पंप नहीं होंगी, वो भी होंगी आहिस्ता आहिस्ता, ज़ाहिर बात है सारी मार्केट बुलिश है तो उसका इंपैक्ट उनके ऊपर भी नजर आएगा, लेकिन वो जो कई कई गुना पंप वाले सिस्टम है वो मुझे किसी भी इथीरियम कंपटीटर में नहीं नजर आ रहे। हाँ, जो भी प्रोजेक्ट इथीरियम के ऊपर बिल्ड करेगा अपने आप को, उसके साथ एडजस्ट करेगा, उसका फ्यूचर है। या कोई और मार्केट में नई टेक्नोलॉजी इमर्ज नहीं होती है, जैसे कि मॉडुलर आजकल चेन है, एआई बेस्ड जो प्रोजेक्ट्स हैं, बेशक वो इथीरियम है या, अ, इथीरियम के अलावा किसी चेन्स में एआई बेस्ड टोकनाइजेशन, इनका फ्यूचर है। बाकी ये जो लेयर वन जितने इथीरियम किलर्स हैं उनमें सरमायाकारी करना वक्त का ज़िया है। पंप प्राइसेस करेंगी लेकिन उतना ज़्यादा आपको रिटर्न नहीं मिलेगा जितना आप इथीरियम या bitcoin की मार्केट्स के ऊपर, उनके ऊपर आप सरमायाकारी करें। ठीक है, तो ये मेरा एनालिसिस है जो गलत भी हो सकता है। मार्केट की दीगर अपडेट्स की तरफ आते हैं।
और इथीरियम भी सेम जो ईटीएफ की स्पेकुलेशन जैसे bitcoin हो रहा है, उसी उसी स्पेकुलेशन की वजह से हो रहा है। और दूसरा मैं आपको कह रहा था कि इथीरियम के इकोसिस्टम ये डेनकन का जो अपग्रेड होना है अगले माह मिड में जाकर, उसके बाद इथीरियम के इकोसिस्टम की कास्ट उसको यूज़ करने की और कम हो जानी है और वहाँ पे डिमांड और वैल्यू वहाँ पे जनरेट होगी। पिछले 24 घंटे की सबसे बड़ी न्यूज़ साई नोड्स की तरफ से है। साई नोड्स ने फाइनली जो जो लोग नोड्स रन कर रहे हैं वो अपने वहाँ पे साई टोकन जो है वो रिडीम कर सकते हैं। लेकिन जब आपने रिडीम करना है तो एक चीज़ मेक श्योर करनी है कि वो जो उनका टाइम था कि पंद्रह दिन में अगर आप करते हैं तो कितने परसेंट आपको मिलेगा, नाइन्टी डेज़ करते हैं तो कितने परसेंट मिलेगा। अगर आप वन एटी डेज़ यानी सिक्स मंथ बाद करते हैं तो आपको वन बाई वन जितने आपके टोकन हैं उतने ही आपके रिडीम होएंगे। तो ये लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मैं शेयर कर दूंगा, आप यहाँ पे चाहें तो टोकन स्टेक भी कर सकते हैं। वैसे आप जिस तरह का इन्होंने मॉडल पेश किया है, इस मॉडल में मुझे ऐसे लग रहा है कि साई का जो टोकन है उसका फ्यूचर अब ब्राइट है। शायद यही वजह है कि ये इनसाइडर्स को पता था कि इन्होंने क्या पॉलिसी करनी है और साई टोकन की प्राइस जो है, बावजूद इसके कि इस हफ्ते मेजर डेवलपमेंट थी रिडम्पशन के हवाले से, लेकिन साई टोकन की प्राइस जो है वो पंप कर रही थी। तो इनसाइडर को पता था असल न्यूज़ क्या है। असल न्यूज़ ये थी कि अब इन्होंने कहा कि अगर आप स्टेकिंग करेंगे, ये देखें मेरे टो, टोटल मेरे टोकन बने थे दस हज़ार आठ सौ अट्ठावन, कोई चौदह हज़ार डॉलर के मेरे टोकन थे, उनमें से मैंने दस हज़ार स्टेक कर दिए। क्यों स्टेक किए? मजबूरी है मेरी। एक तो ये कि वन एटी डेज़ मुझे नहीं हुए, जो मेरे से पहले के साई नोड रन कर रहे हैं उनको सही बेनिफिट आएगा, उन उनमें से अच्छी खासी जो तादाद है उनकी already one one eighty days जो है क्रॉस कर चुकी होगी। स्टेकिंग करने का क्या फ़ायदा है? स्टेकिंग करने का फ़ायदा यह है कि अगर आप स्टेक करेंगे तो आपका जो रिवॉर्ड सक्सेस मल्टीप्लायर है वो इंक्रीज़ होगा। मैंने चूँकि दस हज़ार टोकन स्टेक किया तो मेरा जो रिवॉर्ड सक्सेस मल्टीप्लायर है वो फोर परसेंट है। और अभी मैं देख रहा था कि मेरे जो रिवॉर्ड मिला है मुझे, जो टोकन अभी मैं मुझे नोड ने मेरा वो माइन किया है, वो रिवार्ड जो है ये देखें काफ़ी कम हो रहा है, ये देख रहे हैं। अब रिवार्ड जो है आहिस्ता आहिस्ता ब्रेक हो रहा है। पहले क्या होता था कि तकरीबन ऑन एवरेज 200 टोकन मिलता था, ठीक है, कुछ छः सात दिन बाद जाके इस तरह टोकन मिलते थे। अब वो रिवॉर्ड जो है वो कम हो, एक तो रिवॉर्ड भी कम हो गया, तो दूसरे नंबर पर स्टेकिंग भी हर बंदा नहीं कर सकता, जिनके पास नोड कीज़ हैं सिर्फ वही स्टेकिंग कर सकते हैं। तो इसको मैं मज़ीद स्टडी कर रहा हूँ, आप खुद भी स्टडी करें और अपनी कोई ओपिनियन शेयर करना चाहें तो मेरे साथ कर सकते हैं। पिछले 24 घंटे की एक ये बड़ी न्यूज़ थी। दूसरी बड़ी न्यूज़, बाइनांस लैब ने Babylon Chain पे इन्वेस्टमेंट की है। Babylon Chain की ये गैलेक्सी पे कैंपेन चल रही है। इस कैंपेन का लिंक मैं वीडियो के वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपके साथ शेयर कर दूंगा। ये आपने गैलेक्सी की कैंपेन जो है सारी फिल करनी है और ये वाला एनएफटी आपने क्लेम करना लाजमी। इनका टेस्ट नेट चल रहा है, याद रखिएगा। ये वाला जो सिग्नेट का bitcoin का ये वाला जो क्विज है सर्वे का, यहाँ पे आपको अगर एड्रेस मिलने में परेशानी होती है तो ये मैं लिंक आपके साथ शेयर कर दूंगा, memory pool dot space website website का ऊपर आपने स्लैश सिग्नेट लिखना है। यहाँ से किसी कोई एक ट्रांजैक्शन का T R T X I D यहाँ से कॉपी करना है और यहाँ सर्वे पे आप पेश करेंगे तो आपका ये सारा टास्क कंप्लीट हो जाएगा और उसके बाद आपने ये एन एफ टी क्लेम करना है। ठीक है, बेबीलोन को इसको लाजमी करिएगा। उसके बाद अगली बड़ी न्यूज़ पिछले 24 घंटे की, Uniswap में Uniswap पे तीन एक्स्ट्रा फीचर आए हैं। नंबर वन, Uniswap ने बाकायदा अपनी एक्सटेंशन लॉन्च कर दी है। इसी एक्सटेंशन पे आप स्वैप भी कर सकते हैं, ये एक तरह की वॉलेट की तरह काम करेगा। दूसरी इंटरेस्टिंग इंटरेस्टिंग अपडेट Uniswap की तरफ से, अब Uniswap पे बाकायदा आप लिमिट ऑर्डर लगा सकते हैं। प्राइसेस अगर आपने बाय करनी है एक ख़ास प्राइस में, एक ख़ास वक्त में, तो आप यहाँ पे प्राइसेस सेट कर सकते हैं, जैसे कि स्क्रीन पे भी आपको नज़र आ रहा है। अगर आपने BTC सेल करना है या बाय करना है तो इस तरह आप लिमिट ऑर्डर लगा सकते हैं। और तीसरा चार्ट्स, अब आप जब Uniswap पे वॉच करेंगे तो बाकायदा अब जिस टोकन के ऊपर भी आप ट्रेडिंग करना चाहते चाहेंगे उसकी बाकायदा आप चार्टिंग वगैरह भी कर सकेंगे। ये तीन फीचर Uniswap के हैं जो मैं चाहता था आपके साथ शेयर करूं और मेरी नज़र में पिछले 24 घंटे की मेजर अपडेट्स में से ये एक अपडेट है। अब एयर ड्रॉप के हवाले से आपके साथ मैं मालूमात को शेयर करता हूँ, बल्कि उससे पहले ये मैं न्यूज़ आप, Jamaica is determined to bring CBDC. Jamaica जो कंट्री है, one of the first countries जिन्होंने अपना सीबीडीसी लॉन्च किया था, और ये जो अपनी कैश प्रॉब्लम्स है, जैसे हमारे मुल्क में कैश सर्कुलेशन जो है वो ज़्यादा है और डिजिटल इकोनॉमी हमारी कम है, उन्होंने भी अपनी इकोनॉमी को डिजिटल करने के लिए सीबीडीसी लॉन्च किया था, लेकिन उनको प्रॉब्लम्स हैं। वहाँ हमारे यहाँ तो प्रॉब्लम है ना इलिटरेसी की, आ, लेकिन वहाँ जो है अगर इंसेंटिवाइज़ किया जाए, जैसे स्टेट बैंक ऑफ पाकिस्तान ने एक रास की सर्विस लॉन्च की है, अगर आप रास के ज़रिए ट्रांजैक्शंस करते हैं तो आपकी मेरा ख्याल है ट्रांजैक्शन फ़ीसें वगैरह नहीं, आपको टैक्स वगैरह नहीं लगते हैं। तो इसी तरह अगर इंसेंटिवाइज़ किया जाए तो सीबीडीसी को सक्सेसफुल किया जा सकता है। कल मैंने आपको एयर ड्रॉप के हवाले से मैं मालूमात अब शेयर करने लगा हूँ। कल मैंने आपको StarHeroes की गेम के बारे में बताया था। इसकी गेम का मैं ये बताना चाहता हूँ कि आप इनके डिस्कॉर्ड चैनल पे जाएं, वहाँ अनाउंसमेंट में जाएंगे तो वहाँ आपको एक फॉर्म मिलेगा, वो फॉर्म फिल करें, उस फॉर्म को फिल करेंगे तो आपको गेम की एक्सेस मिलेगी, तो आप गेम प्ले करके ये वाले सारे टास्क कंप्लीट करेंगे, कंप्लीट करेंगे तो आपको ए ड्रॉप मिलेगा अगर ये करेंगे तो, ठीक है। अच्छा, उसके बाद जी ZeroLend ने अपना जो प्री माइनिंग है उसको लाइव कर दिया है। अपना जो ज़ीरो टोकन है उसकी प्री माइनिंग। प्री माइनिंग में क्या करना है कि आपने कोई भी आपके पास एसेट्स है मेंटा की चेन के ऊपर, यूएसडीसी है, यूएसडीटी है, वो आपने यहाँ पे सप्लाई करना है और उसके बाद बारो करना है। बारोइंग और लैंडिंग दोनों के ऊपर अगर आप देखें तो ऊपर एपीवाई के साथ नीचे आपको एक और परसेंटेज नज़र आ रही है। ये वो परसेंटेज है जो आपकी बारोइंग और लैंडिंग पे आपको ज़ीरो टोकन जो है वो देंगी। अगर आप देखें तो यहाँ पे जो बेस्ट स्ट्रेटजी है सप्लाई में देखें, मैंने यूएसडीसी यहाँ पे सप्लाई किया है जिस पे मुझे 14.15% एपीवाई जो है रिवॉर्ड मिल रहा है, और दूसरी साइड पे जो मैंने बारो की है वो मैंने डब्ल्यू यू एस डी किया है मेंटा का, उस पे जो मैंने पे करना है वो मैंने 2.74 करना है, लेकिन अगर आप देखें तो नीचे 15.46% मुझे इस बारो करने के ऊपर ये ज़ीरो टोकन मिल रहा है। तो इस तरह अगर आप करना चाहें प्री माइनिंग ज़ीरो टोकन की तो आप कर सकते हैं। अगर आप प्री माइनिंग करेंगे तो एक तो आपको ज़ीरो टोकन मिलेगा और साथ जितना आपको ज़ीरो टोकन मिलेगा उसके बदले आपको 40% जितना इनको मेंटा टोकन मिलेगा उसमें से 40% आपके साथ वो भी वो भी आपके साथ शेयर करेंगे। ठीक है, तो इस तरह प्री माइनिंग करना चाहें तो आप कर सकते हैं। कल मैंने आपको बंजी एक्सचेंज और जंपर एक्सचेंज का बताया था। अभी लेटेस्ट अपडेट ये है कि बंजी एक्सचेंज के ऊपर रहते हुए ही आप आर्बिट्रम को कोई किसी भी चेन से एसेट जो है वो आर्बिट्रम में ला सकते हैं, और फिर आर्बिट्रम से जब आप ऑप्टिमिज्म में लेके आएंगे बंजी एक्सचेंज के ऊपर ही रहते हुए तो आपको दोनों सूरतों में रिवॉर्ड मिलेगा। लेकिन जब आपने ऑप्टिमिज्म करना है तो मेक श्योर करना है कि आपका रूट जो है वो अक्रॉस होना चाहिए, तो आपको ऑप्टिमिज्म का रिवॉर्ड मिलेगा। इसी हवाले से एक और अपडेट भी है, वार्म होल को भी तकरीबन 1.8 मिलियन आर्बिट्रम टोकन मिला है, और अगर आप वार्म होल पे यूएसडीसी यहाँ पे ब्रिज करते हैं किसी भी चेन से, वार्म होल का आप पोर्टल अगर यूज़ करें और रूट आपने यहाँ पे जो चूज़ करना है वो है सीसीटीपी, अगर आप करेंगे तो आर्बिट्रम टोकन हर ब्रिजिंग के ऊपर आपको अलग रिवॉर्ड मिलेगा। ये एक्चुअली दो धारी तलवारें हैं। ब्रिजिंग करने पे आपका एक तो ट्रेडिंग वॉल्यूम बढ़ेगा इन चेन के ऊपर, क्योंकि वार्म होल का भी अभी टोकन एयर ड्रॉप नहीं हुआ, तो अगर आप इनके पोर्टल को यूज़ करेंगे और यूएसडीसी किसी भी चेन में आपके पास यूएसडीसी पड़ा है, वहाँ से अगर आप आर्बिट्रम की चेन में ब्रिज करेंगे और ये वाला रूट चूज करेंगे सी सी टी पी सर्कल का जो है, तो फिर आपको आर्बिट्रम टोकन रिवॉर्ड की सूरत में मिलेंगे। यानी आर्बिट्रम का एयर ड्रॉप अलग आपको मिलेगा और वार्म होल का एयर ड्रॉप आपको अलग मिलेगा। ये भी आप स्ट्रेटजी अगर यूज़ करना चाहें तो आप कर सकते हैं। अगला जी लीनिया चेन की आ, मैं अलग से इंशाल्लाह सोच रहा हूँ कल या परसों, टाइम की मेरे पास बहुत किल्लत होती है, मैं अलग से Crypto 101 पे इनका जो क्वेस्ट चल रहा है लेयर थ्री के ऊपर, वो मैं कल से अलग एक डेडिकेटेड वीडियो बनाऊंगा। लेकिन अभी अगर आप डेढ़ सौ एल एक्स पी इनके जो टोकन है लीनिया एक्सपीरियंस पॉइंट्स अगर आप अर्न करना चाहें तो ये आप कर सकते हैं बड़ी आसानी से। इस वेबसाइट को आपने क्लच को खोलना है, ऊपर कैंपेन पे जाएंगे तो यहाँ पे आप जब अकाउंट साइन अप करेंगे, अपना वॉलेट कनेक्ट करेंगे लीनिया का, तो आपको दो क्रेडिट्स मिलेंगे। आपने यहाँ पे एनएफटी जनरेट करनी है। सैडली मैंने जनरेट करने की कोशिश की है तो मेरे जो दोनों क्रेडिट्स हैं वो दोनों ज़ाया हो गए, मेरा एनएफटी जो है वो मिंट नहीं हुआ। तो अगर आप यहाँ पे मिंट करेंगे, जनरेट करेंगे तो आपको एक एनएफटी मिलेगा। वो एनएफटी फिर आपने ये इंटरेक्ट पे जाके यहाँ पे अपना वेरीफाई करेंगे तो आपको डेढ़ सौ L X P point, Linea X P point जो है मिलेंगे और ये डेढ़ सौ पॉइंट अच्छे खासे पॉइंट्स हैं, ठीक है। तो इनको भी आप लाजमी करिएगा। मैंने तो खैर एन एफ टी बाय की है, ठीक है। उसके बाद जी ब्लास्ट के ऊपर Wen Exchang लॉन्च हो रही है, एन एफ टी एक एक्सचेंज है, N F T market place है। इसका जो है अर्ली एक्सेस एक्टिव है। इसका लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मैं आपको दे दूंगा। आपने ब्लास्ट में जितने भी टोकन स्टेक किए हैं, ब्रिज किए हैं, उसके बदले आपको ये Wen टोकन ऑफर करवा रहे हैं। जैसे कि मेरे देख रहे हैं, मैंने 3.64 इथेरियम यहाँ पे स्टेक किया था, इसके बदले मुझे 91,000 Wen टोकन मिले हैं। जब ये Wen टोकन बाकायदा लिस्टिंग होगी इसकी, आ, मेरा ख्याल है कल 29 तारीख है, ब्लास्ट का कल मेन नेट लॉन्च हो जाएगा, उसके बाद बड़े बड़े प्रोजेक्ट सामने आएंगे, तो उसमें से एक ये भी प्रोजेक्ट आपने लाजमी गो थ्रू होना है, ठीक है। लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपके आपको आपके साथ मैं शेयर कर दूंगा। उसके बाद जी ये मॉर्की एक एनएफटी प्लेटफॉर्म है, चंद दिन पहले हमने यहाँ पे पास भी मिंट किए थे, इनकी भी एक कैंपेन चली है गैलसी पे, ये भी आपने ओ ई टी क्लेम करना है। और दूसरा ये एक इनका रेफर चल रहा है हंड्रेड डॉलर का, जिसमें से दो डॉलर आपको रेफर में मिल सकते हैं, दो दिन अभी भी पड़े हुए हैं, इसमें भी आप पार्टिसिपेट कर सकते हैं, ठीक है। सिंपल वही ट्विटर पे इनको फॉलो करना है, डिस्कॉर्ड इनका ज्वाइन करना है और वहाँ पे अपने आप को आपने वेरीफाई करना है। और अगर आप कर रहे हैं तो मार्की में जाके ये बेरा चेन का एक एनएफटी है, ये भी अगर आप मिंट करना चाहें तो आप कर सकते हैं। टेस्ट नेट पे है, आपके टेस्ट नेट में 0.1 बेरा जो है वो होना चाहिए टेस्ट नेट में, तो ये आप एनएफटी भी क्लेम कर लीजिएगा। लिंक सारे आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगे। अच्छा जी, उसके बाद मेंटा और ब्लास्ट की तरह सोलाना के ऊपर भी एक लिक्विडिटी लेयर है, जिसके ऊपर मैं देख रहा था अच्छे अच्छे, बल्कि मैं अगर आप मुझे टेलीग्राम पे फॉलो कर रहे हैं तो ऑलरेडी मैं आपके साथ शेयर कर भी चुका हूँ वहाँ पे। तो यहाँ पर भी आप टोकन्स वगैरह स्टेक कर सकते हैं, बिल्कुल ब्लास्ट और मांटा की तरह। और सोलाना की चेन के ऊपर है, तो इसका मतलब है सोलाना ये पूरी एक लिस्ट है जो आप यहाँ पे डिपॉजिट पे क्लिक करेंगे तो आपको टोकन्स की ये वो सारे टोकन्स हैं जो आप यहाँ पे कर सकते हैं। लेकिन इसके लिए ऑलरेडी इनविटेशन कोड जो है मेरे सारे यूज़ कर लिए हैं। आप लोगों के पास अगर इनविटेशन कोड है, आपको भी ज़ाहिर बात है रेफरेंस चाहिए, तो आप वीडियो के डिस्क्रिप्शन में अपने जो इनवाइट कोड है वो पेस्ट कर दें। जिन लोगों ने इसको ज्वाइन करना है वो मेरी वीडियो के नीचे जो कोड्स हैं उनको यूज़ कर सकते हैं। सिंपल तरीका है, यहाँ पे जब आप इसको ओपन करेंगे वो आपसे इनविटेशन कोड मांगेगा, ईमेल के ज़रिए आप साइन अप करेंगे, साइन अप के बाद आपको इनविटेशन कोड मांगेगा, फिर आपका एक सोलाना का वॉलेट क्रिएट करेगा, वो वॉलेट क्रिएट करने के बाद उसकी प्राइवेट की सेव कर लीजिएगा और उसके बाद अपने उस वॉलेट में डी फ्लो के उस वॉलेट में आप जितने भी फंड्स ट्रांसफ़र करेंगे, जैसे कि मैंने यहाँ तीन सौ चौंतीस डॉलर ट्रांसफ़र किया है अपने उस वॉलेट में, जब आप ट्रांसफ़र करेंगे तो उसके बदले आपको एक्सपी पॉइंट्स मिलेंगे। याद रखिएगा ये एक्सपी पॉइंट आपके फ़ौरन ज़ाया हो जाएंगे अगर आपने इस वॉलेट से फ़ंड निकाल के दोबारा किसी जगह और ट्रांसफ़र किए। तो ये आपने एक दो महीने इनकी ये कैंपेन चल रही है, एक दो महीने इसको आपने अपने पास रखना है, ठीक है। उसके बाद जी मैटस के हवाले से बड़ी मेजर अपडेट है। मैटस के आ, ये वाला जो एनएफटी है ये आपने क्लेम करना है। अगर तो आपने मेरे साथ मिलके इसकी एयरड्रॉप फार्मिंग की है तो डेफिनेटली आप भी एलिजिबल होंगे इन तीनों में से एक एनएफटी के। मुझे ये बेस एनएफटी मिला है, लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको मिल जाएगा। आपने भी इसको खोलना है और खोल के यहाँ पे आपने अपना एनएफटी मिंट कर लेना। और उसके बाद ये नीचे लेयर थ्री पे इनकी ये सारे टास्क हैं, क्वेस्ट हैं, ये सारे क्वेस्ट आपने वन बाय वन कंप्लीट करने हैं। इसके लिए याद रखिएगा आपकी जो मैटस की मेन चेन है वहाँ पे फंड्स होने चाहिए। ऊपर जो हमने मैटस की चेन पे एक्टिविटीज़ की हैं वो सारी टेस्ट नेट पे थी, लेकिन ये वाली जो लेयर थ्री वाली ये जो सारे क्वेस्ट हैं इसके लिए आपको मेन चेन में फंड्स चाहिए। तो मैंने फंड जो है वो पहले अरेंज किए हैं, अरेंज करने के बाद मैंने ये सारे टास्क कंप्लीट किए हैं। इसके लिए अगर आप और अगर ये टास्क कंप्लीट करेंगे तो यहाँ पे एपिक एनएफटी भी मिलेगा। याद रखिएगा ये ऊपर वाले जो हैं एलीट है, बेस है और गुड है एनएफटी, ये वाला एपिक एनएफटी मिलेगा अगर ये सारे एनएफटी हम ये सारे टास्क हम कंप्लीट करेंगे। तो मैटस की एयर ड्रॉप फार्मिंग भी अगर आप करना चाहें तो आप कर सकते हैं, ठीक है। ये थी मेरी आज की वीडियो, उम्मीद है मेरी आज की वीडियो भी आपके लिए इन्फॉर्मेटिव रही होगी। अगली वीडियो तक के लिए मुझे इजाज़त दें, अल्लाह हाफिज़।